तुम्हारी जिन्दगी की जिम्मेदारी किसकी है? तुम्हे लाइफ में सफल बनाने की जिम्मेदारी किसकी है? आखिर सुबह जल्दी उठना क्यों होता है? आखिर क्या कारण है कि एपल के CEO टिम कुक सुबह 4 बजे उठ जाते हैं? ऑलिवुड के हाइस पेड अक्टर ड्वेन दरॉक जॉन्सन सुबह 3.30 बजे उठ जाते हैं बॉलिवुड के खिलाडी अक्षे कुमार सुबह 4 बजे उठ जाते हैं दुनिया के लगभग सभी करोर पती अरब पती सबसे जादा हाइली सक्सेस्फल लोग सुबह जल्दी उठ जाते हैं दोस्त आज एक बात को ध्यान रखना है ये वीडियो आखरी तक सिर्फ वही देखेगा जो सच में जिन्दगी में सीरियस है और सच में सुबह जल्दी उठना चाता है और अपने सपने को हकीकत में बदलना चाता है वीडियो शुरू करने से पहले याद रखो दोस्त अब तक जो करते आये थे अगर वही करोगे तो वही मिलेगा जो अब तक मिलता आया था तो आज मैं कुछ ऐसी चीजे बदलने को कहूँगा आज कुछ ऐसी चीजे जोडने को कहूँगा अगर तुमने ये कर लिया तो मैं गैरंटी देता हूँ कि अब से तुम सुबह जल्दी उठोगे दोस्त अगर आप नौर्मली सुबह साथ बजे उठते हैं लेकिन अगर सिर्फ तीन गंटा पहले उठना शुरू कर दिया तो पूरे साल में तुम एक हजार पिच्चानवे घंटे बचा लोगे और आगे आने वाले दस सालों में पूरा एक साल दो महीने और पच्चिस दिन यानिकी 10,950 गंटे और अगर ये तीन गंटे आगे आने वाले दस साल में तुमने उस स्किल में लगा दिये जिसमें तुमें एक्सपर्ट होना है तो तुमें उस स्किल में हराने वाला इस प्रोड़ा कुछ भी अचीव नहीं कर सकता जरूरी नहीं है कि आपको हर दिन आठ गंटे ही सोना है अगर आप 6 गंटे भी सोते हैं तो वो भी आपके लिए बैस्ट है आपको जादा प्रोड़क्टिव होना है जादा कारेशमता को बढ़ाना है तो 6 गंटे बहुत है और ये चीजे फॉलो करनी है जिससे आप गारेंटी से सुबह जल्दी उठ पाएंगे नमबर वन एक स्ट्रॉंग कारण दोस्तों आपको याद होगा जब भी आपको कहीं घूमने जाना होता है या कुछ भी इंट्रस्टिंग काम करना होता है जिसमें आपको मज़ा आता है तो उ बिजनिसमें हो तो अपने बिजनिस को बढ़ाने के लिए कर सकते हो आप जिस भी फील्ड में है उस फील्ड में बहतर बनने के लिए कर सकते हो नमबर टू थर्टी मिनट शटडाउन दोस्तों नॉर्मली ऐसा होता है रात को मोवाइल हाथ से छूटता नहीं तो सुबह तक की प्लानिंग बना सकते हो और सोने से महस पांच मिनट पहले आपको सिर्फ सबसे पॉजिटिव चीजे सोचनी है जो जिन्दगी में अच्छा अच्छा हुआ है सिर्फ वही सोचना है नंबर त्री सोने से पहले एक ये दो गलास आपको पानी पीना है दोस्तों कई बार ऐसा होता है कि हम अलान तो भर देते हैं लेकिन हमको सुनाई ही नहीं देता लेकिन अगर आप पानी पीकर सोते हैं तो आपका दिमाग हमेशा अलर्ट पोजिशन पे रहता है और साथ ही एक पर्टिकुलर टाइम के बाद हमें अपने शरीर से पानी को यूरिनेट करना होता है तो इसके कारण अगर आप पानी पीकर सोएंगे तो आपको सुबह जल्दी उटने में हैल्प होगी और सबसे जरूरी है नंबर चार सिर्फ एक अलार्म सेट करो और उसको अपने बै और चार बजे का जो तुम्हारा टार्गेट होता है जिंदगी में कभी पूरा नहीं होता तो दोस्त सिर्फ एक ही अलार्म भरना है और उस अलार्म क्लॉक को अपने बैड से काफी दूर रखना है ताकि जब भी वो अलार्म बजे तो आपको उठकर उसको बंद करना तो जैसे ही अगर आप उड़ जाते हैं तो वहीं पर हलकी सी exercise करनी है और साथ ही mood होकर 10 minute खुली हवा में घूमना है। दोस्तो अगर ये चार काम आप मात्र 21 दिन कर लेते हैं तो आपके लिए सुबह उठना बच्चों का खेल हो जाएगा। पहले दिन दिक्कत होगी मैं मानता हूँ लेकिन 21 दिन अगर आपने कर लिया तो आप इस खेल के master बन जाओगे ये भी मैं जानता हूँ। आखरी में मेरी एक बात याद रखना सोते रहने वाले सिर्फ सपने देखते हैं और जागने वाले उन सपनों को जिद में बदल कर हकीकत में पूरा करते हैं। तुम कौन हो वो मुझे कमेंट में लिख कर बताना वीडियो को जादा से जादा शेयर कर देना लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल न भूला क्योंकि ऐसा मोटिवेशन आपको कहीं नहीं मिलेगा और याद रखना मैं हूँ सिद्धान चर्मा कोई है या नहीं मैं हमेशा आपके साथ हूँ Be happy and stay motivated with Stradomania